तो हेलो दोस्तों देखो आज मैं बनाने वालो अपने मिनी स्टोप पे मैगी ठीक है सबसे बढ़ा को स्टोप दिखाता हूं कैसा बनाए देखिए यह जो आपको यह नीचे की चक्री दिख रही है ना यह एक रेंडर की ब्लेड होती है ठीक है तो मैंने यह बना रखा है और चाहरो कुने पर 30 लगाई है ताकि इस पर कोई बीसामान जैसे लोटा वोगया ऐसी मैं की बनाने वालों यह जो लोटा है इसी मैं कि बनाूंगा ये इस पहुछ िस हूंगा मैं तीक है और यह देखिए इसके अंदर हम 60 तेल डालेंगे वह 4020 चलेगा पर इसको खोल लेते हैं पहले कि यह देखिए यह खुल चुका है यह देखिए आपको दिखाया तो अंद्र अगा स्ट्रक्चर यह देखिए जो यह ना यह देखिए था यह सूती कपड़ा एक और यह आप लोग को याद दो का जब हमारे जवाने में टॉट वगएरा का सिस्टम नहीं था तो हमारे घर में ममी लाल टेन बनाती थी उसमें ऐसे जूई लगा रहता था तो कुछ उस तरह का इसके अंदर का व्यू आपको एक पर दिखा देते यह देखिए अब इसके अंदर हम डालेंगे सर्सो तेल चलिए सर्सो तेल डालते हैं तो यह सर्सो तेल की बोतल ना तो अब हम बोतल खोल देते हैं दो पूच करता हूँ इसमें थोड़ा समसर्सो तेल डालेंगे आपको दिखा देता हूँ कि आप देख सकते हैं कैसे डाल रहा हूं मैं इसमें तो सब्सक्राइब तोड़ा सा मेरे खासे इतना काफी है तो इतना तेल हम डाल देते हैं इसके बाद जो यह रूई है ना अपना तेल सोकले की बाद है अब इसको अच्छे से इसको अच्छे से कवर कर देते हैं ठीक है और और यह न इसके उस तरी लैट चली गई और दो मिन का सबी कस्टमर आया है तो काई अभी अभी लाइट आगई अभी लाइट चली गई थी आथ तो अब हमें क्या करना इसके उपर हुआ थोड़ा थोड़ा तेल डालना है अब ज्यादा नहीं मतलब फलका सा डालना है इससे न यह थोड़ा भीग जाया तो यह काफी है आप इसको ना मैं यहां पर देखिए रूइ पड़ी थोड़ी सी थोड़ी सी आजा तो यह रूरी इसे ना में इसको थोड़ा-सूरा डिप करके इन सब पे ना देखे आप तेल को ना इस पे लगाने कपड़े के ऊपर ऐसे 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 थोड़ा ना ये थोड़ा भीग जागा ना तेल से तो ये हो जाएगा थोड़ा दो मिजंटी अब हम इसमें लगाएंगे आख आप देख सकते हैं कितनी अच्छी आख लग रही है कि जुजती हुप है तो अब हम इसपर रखते हैं लोटा अ कि हमने इसपर रख दिया है लोटा धर जब क्याएं अब हम लोटे में डालेंगे थोड़ासा पानी तो या गया हमारी बोतल हमने खोली बोतल अब देख सकते हैं आप कितनी धेज़् के अंदर आब इस तरब बन तो अब हमने इसके अंदर टाल दिया है और देखिए इतनी तेज हुआ इसके देखिए आज तक आपने यूटूब पर देखा होगा गैस्टो देखा होगा अपने किते यह दो के देख तो पानी दूका प्ने करा देता यह यह तो अरे पाधी auga यह मेरी दुकान हो तो क्यों हुट है अब ही मैं इसको बंद करने वाला उसी वह तो बम यहां से उठाँएंगे अपान से एक मैघी तो हमने एक ले रहे हैं इस तो हम चलते हैं इस इंद्बी का का निकट को अब देखानि में अब धूमा निकलना स्टार्ट हो चुका है लगब हम यह लगा लीजी मुझे तू 5 टीनिट करीव हो गया हैं पानी गरम पानी ब्रष्भा निकलने में धैसे साफित कि aleissa यह मैं नेड którego का दूट खूरा एक तूसरा मेंगी कर्ट तुट खूरा और यह का तूट चीचफ से इसको थोड़ा दोगों देते हैं नेगी को मार रहा हो मैं देखेगा इस पानी mówi के अंदर मैंने मैंगी को जान से मार दिया है तो अब लेगे मेरे दियूं यह थोड़ा यह लास्ट वाला जल्दी जब तब ही थोड़ा से गरम होट देनता हूं मैंगी को ठोड़ा गल जागा जा मैंगी तरहीसमन नमक और क्या कहते हैं मसाला डाल दूंगा रखिया होगा सब्सक्तिक मैंने टालूंगा तो अब तो अ को पास पता है तो फोड़ा बॉस्किल होता है इसमें डैस देखे कितने तेज जल रही है आप देख सकते हैं दोस्तों लेकिन आप एक चीज का याद रखना जब आप इसकी बत्ती बनाओगे न चूले की तो कोई ऐसा चीज लीजेगा ऐसा कपड़ा जो जल्दी मतलब और जलेना और तेल को जाता सोख है तो कि अगर आप कपड़ा लेना कोई जो तेल सोखे तो जब तक कपड़े में तेल लगा रहेगा तब तक कपड़ा जलेगा नहीं है ना बात यह है अगर आप कोई ऐसा कपड़ा लेंगे जो तेल सोखता ही ना हो ज्यादा तो आप जैसी आग लगाएंगे तुरंती वह जल जाएगा समझ तो आपको ढंका कपड़ा लीजेगा जो की तेल सोखे और मस्त फिलाल तो मैंगी मेरी बन गई है मैं सोच रहा था कि मैं एक वीडियो बनाओ जिसमें मैंने गैस्टोप कैसे बनाया लेकिन अमने दुबारा कैसे बनाओ क्यों कि मैं तो एक बार बनाई चुक हूँ काई टे देख सकते कितना अधर धुआ भी निकल रहा है इसके अंदर और आप लाइफ देख सकते कि मैं अपने स्टोप पर बना रहा हूं क्योंकि एक यूट्यूब चैनल पर मैं रिखाता है बनाता है चूले पर हो दिखाता है स्टोप पर मतलब फेक वीडियो यह कि नाम एकतम ज इस होते जा रहा है और मैं आपको लास में दिखाऊंगा भी कितना मैंने इतना चला हो कितना तेज होगा इसने तो काई बजट बड़ा कम है सरसो तेल आपको सरसो तेल हर घर में मिल जाता है जहांकि और यूट्यूब पर दिखाते हैं मिट्टी तेल वाला सब कैरूसीन प हम अनिय को गहर दब चला सकते हैं जा कैसे आप चाहे तो गाते हैं मतलब फर्चुन वाला थे सर में लगाना उसकोady तेल को दिखकत वाली बात फ्कतर तो इसको हम थोड़ा गाड़ा हो देता हूं ठीक उसके बाद मैं चालू करता हूं रिकोर्डिंग अभी ऑफ करते हूं थोड़ा जब यह लास्ट चप है देखें मेरा लोटा पूरी तर से काला हो चुका है एक दब गैस बुजा दिया मैंने और मैंगी फुली रेडी हो चु पूरी शुरू करते हैं सबसे माच इसको रखता हूं और गाइस बीडी वडी चीओं तो ले ले लेंडा आके मिर से तो यहां से उठाएंगे एक डोंगा अगर प्पी प्रेंग जाला तो यहां पर हमने रखाएं डोंगा अब हम लेंगे कपड़ा एक लोटा गरा मैं तो ह हाथ से उठाना बेफ़कूफी होगी कि वीडियो उनाने के चक्कर हाथ ना पकानूं मैं तो काईस अब यह हम मैगी परोसरे हैं इसने रस आया ज्यादा इस लोटे को रफूंगा मैं कपड़े के ओपर जमिन काली तो मुमीद होईगी मेरको वैसे भी दोगी देकिन कोई ब यह कालिक लग गई हैते वीडिक यह देखिए कंगली यह कि अधर एक आदि आ यह कि यहां मस्त माती आधम किचन जैसे माइब बन लिए तो काईस माइब को बनाने मां लगबक में को दस मिनट तो साइथ लगी गए है और मैं तूले बनाते तो तो पांच विंट में बन जा तो गाइस गुड़ाई फ्लेजी जारा यह पानी का बोतल है हाँ तो गाइस वीडियो बस इतना ही आज के लिए और मैं और भी ऐसी अजीबरी वीडियो लाता रहूंगा यह खिलका बॉरा है हाँ तो मैं कहाँ था कि यहाँ वीडियो का लाइक कर देना सब्सक्राइब करना चलंग को और चलते हैं डाटब बाइबाई और हाँ मोवीज रिलेटेड वीडियो के लिए भी आपने को क्योंकि मैं अपने कम्मूनेटिव पोस्ट में मोवीज के थर्मनेल और उनके डाउनलोड के तरीके बताऊंगा ठीक है तो मोवीज के लिए अगर मोवीज लवर हो तो भी मेंगो सब्सक्राप कर लेना तो अगर ब्लोग अगरा देखना पसंद करते हूं या फिर कोई भी हाउटो में वाली वीडियो से कोई इलेक्टोनिक चीज बनाना उगिजा तो वह भी मेंगोज अब को फोलेकर सकते हो और हाँ मैंने प्रिविएस वीडियो मैं रोस्